Hello friends, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 8 का जो पेपर है विज्ञान का, साइंस का, अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। तो सभी क्वेश्चनों के उत्तर आपको बताए जाएंगे, तो आप टेंशन ना लें। और सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं और सभी प्रश्नों के जो अंक हैं कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है उनके आगे लिखा हुआ है। बहुविकल्पीय प्रश्न है 1 से लेकर 5 तक, यानी कि आपको 4 विकल्प मिलेंगे, कौन सा विकल्प सही है कौन सा नहीं है, आपको जो सही विकल्प है वो लिखना है। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है आपका, फसल के दानों को भूसे से अलग करना क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है थ्रेशिंग। दूसरा क्वेश्चन है, कृत्रिम रेशा है, तो कृत्रिम रेशा कौन सा है हमारा? नायलॉन। तीसरा क्वेश्चन है, निम्न में से धातुओं का गुण है, तो आपके ऑप्शन है कठोर, बिल्कुल सही है, तन्य, ये भी सही है, और सुचालक, ये भी सही है, यानी कि उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 4 है, मलेरिया परजीवी का वाहक है, तो मलेरिया परजीवी किसका वाहक है? तो ये वाहक है मादा एनाफिलीज मच्छर। ये देखिए ऑप्शन नंबर ए ही इसका आंसर रहेगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 है आपका, एक कोशिक जीव है। आपके ऑप्शन दे रखे हैं अमीबा, मनुष्य, गाय, भेड़। तो मनुष्य, गाय, भेड़, इनमें तो बहुत सारी कोशिकाएं पाई जाती हैं। एक कोशिक जीव है हमारा अमीबा, ऑप्शन नंबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6। यहाँ से आपके लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। पहले 2 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, फिर 3 नंबर, फिर 4 नंबर के क्वेश्चन। तो इन सभी को देखने से पहले आपसे एक गुजारिश है, जिन्होंने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसे भी फॉलो करके रखें, और Whatsapp ग्रुप का भी लिंक है, दोनों को ज्वाइन कर लें, फॉलो कर लें, जिससे आपको एग्जाम से रिलेटेड सारी न्यूज, इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ वगैरह सब वहाँ मिल सके। तो उन सभी को ज़रूर ज्वाइन करें। तो क्वेश्चन नंबर 6 है, रबी व खरीफ की फसलों के दो-दो उदाहरण दीजिए। तो रबी की फसल हम बोते हैं सर्दियों में, और खरीफ की फसल हम बोते हैं किसमें बोते हैं? गर्मियों में। तो इनके दो-दो उदाहरण देने हैं। आप जो रबी की फसल यानी कि सर्दियों में बोएंगे वो है गेहूं, इसके अलावा सरसों, और खरीफ की फसल में आप ले सकते हैं बाजरा और ज्वार, या फिर आप देखिए गर्मियों में आप क्या बोते हैं, वो आपकी गर्मियों की फसलें हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है, रेड डाटा पुस्तक क्या है? क्वेश्चन नंबर 8 है, सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? तो बताइए क्यों रखा जाता है? क्योंकि ये हवा के साथ क्रिया करके आग पकड़ लेते हैं, जल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है, उचित शब्द छांटकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपको उचित शब्द दे रखे हैं, ये देखिए, ये आपके शब्द दे रखे हैं, इनको रिक्त स्थानों में भरना है। पहला है, एक स्थान पर एक ही प्रकार के बड़े मात्रा में उगाए गए पौधों को हम क्या कहते हैं?
बताइए। उन्हें हम कहते हैं फसल। एक एक जगह पर एक ही तरीके के पौधे उगा रहे हैं हम, तो उन्हें कहेंगे हम फसल। दूसरा है, फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की क्या है? बताइए। ऐसे क्वेश्चनों में आप पहले जो जो आए वो भरते जाएं, जो बचेगा उनमें से हम मैच करवाएंगे। तो पहले में आ गया फसल, दूसरे को अभी हम स्किप करते हैं, इसमें देखेंगे क्या आएगा क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन इसमें आ सकते हैं। तीसरा है क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर क्या करेंगे? तैरने लगेंगे। तो क्षतिग्रस्त जितने बीज हैं वो जल की सतह पर तैरने लगेंगे। तो हमारे दो ऑप्शन हो गए पूरे, एक फसल हो गया, एक तैरने हो गया। नेक्स्ट है फसल उगाने के लिए पर्याप्त सूर्य का प्रकाश एवं मिट्टी से जल तथा पोषक आवश्यक है। जल तथा पोषक, तो दूसरे में आएगा फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की तैयारी होती है। तो दूसरे में आएगा तैयारी, तीसरे में आएगा तैरने और चौथे में आएगा जल व पोषक। आगे पीछे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन के आपके आंसर हुए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है जिसमें आपको सारणी दे रखी है, इन गुणों के आधार पर धातुओं और अधातुओं के में अंतर लिखिए। तो पहला है दिखावट, दिखावट के आधार पर धातु और अधातु बतानी है। दिखावट के आधार पर धातु होती है चमकीली, अधातु थोड़ी चमकीली नहीं होती है। और कठोर, धातु कठोर होती है, अधातु कठोर नहीं होती है। तन्यता, धातु तन्यता होती है, विद्युत चालन भी होता है, आघातवर्धनीयता भी होती है। तो इनके गुण ये देखिए, इनमें आएगा टिक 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 यानी कि होते हैं, और इनमें आएगा क्रॉस, नहीं होते। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है प्लास्टिक के दो गुण या विशेषताएं बताइए। तो प्लास्टिक के आपको दो गुण या विशेषताएं बताने हैं। इजी क्वेश्चन है, आसानी से बता सकते हैं। और ये लॉन्ग क्वेश्चन है, इनको हम यहाँ पर लिखवा नहीं सकते, तो इनके अलग से हम आपको वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे जहाँ पे आपको इसका उत्तर बताएंगे। आप उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और याद भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है मोमबत्ती की ज्वाला का चिन्हित चित्र बनाइए। तो आपने मोमबत्ती जलती हुई देखी होगी, तो उसकी ज्वाला कैसे निकलती है उसका चित्र बनाना है, यानी कि आपको एक तरीके से जलती हुई मोमबत्ती का चित्र बनाना है। क्वेश्चन नंबर तेरह है क्या होगा यदि हम वृक्षों की कटाई करते रहे। तो बताइए, वृक्षों की कटाई करते रहे तो क्या होगा।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, कॉलम वन के जीवों का मिलान कॉलम दो के दिए गए जीवों के कार्यों से कीजिए। एक तरफ आपको कॉलम वन में जीव दे रखे हैं और कॉलम दो में उनके कार्य दे रखे हैं, तो आपको इनका मिलान करना है। पहले में आपको दे रखा है जीवाणु, राइजोबियम, लैक्टोबैसिलस, यीस्ट, एक प्रोटोजोआ और विषाणु। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सिंचाई किसे कहते हैं? जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियों के नाम लिखिए। सॉरी, दो विधियों का आपको वर्णन करना है, नाम नहीं लिखना, नाम के साथ साथ उनका वर्णन भी करना है और बताना है सिंचाई किसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, प्लास्टिक के उपयोग से होने वाले दुष्प्रभावों का वर्णन कीजिए। प्लास्टिक का उपयोग करते हैं तो उससे क्या क्या दुष्प्रभाव होते हैं वो आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वनोन्मूलन से वर्षा दर किस प्रकार कम हुई है, समझाइए। क्वेश्चन नंबर अठारह है, आघात वर्धनीयता एवं तन्यता से आप क्या समझते हैं? उन दो धातुओं के नाम बताइए जिनमें यह गुण पाया जाता है। तो धातु बहुत सारी हैं, आप जानते हैं, जिनमें चमक होती है। पहचान कैसे करेंगे आप? जिन धातुओं में चमक होती है, या हम कह सकते हैं जिन पदार्थों में चमक होती है उन्हें हम धातु कहते हैं। तो इससे आप पहचान कर सकते हैं। तो ये बताने हैं आपको, ये लॉन्ग क्वेश्चन है तो इनके आंसर आपको सेपरेट वीडियो में बता देंगे। तो आपके ये क्वेश्चन यहीं तक थे, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए एक भी क्वेश्चन को मिस ना करें। सारे क्वेश्चन को देख लें, याद कर लें, रट लें, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दें। जो चैनल पर नए हैं या जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक है, उन्हें भी ज्वाइन करके रखें, जिससे आपको सारी अपडेट टाइम टू टाइम मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.